हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे युट्यूब चनल पर तो इस रोड़ो में मैं आपको उताने वाले हैं कि नया नंबर जीमेल पर कैसे सेव करें कोई भी नंबर अगर आप सेव करते हैं तो आप अगर उसे जीमेल पर सेव कर देंगे फिर आपको search कर देना है search करने के बाद एक छोटा सा application आएगा 4-5 MB का इसे आप देख सकते हैं आपको इसे install कर लेना है देखे मैंने install कर रखा है install करने के बाद इसे open करना है तो चलिए हम इसे open करते हैं open करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पर एक भी नंबर सेव नहीं है एक भी नंबर नहीं दिखा रहा है अगर आपने फोन में सेव किया होगा तो यहां पर आप क्लिक करके फोन को फिलेक्ट कर लेंगे तो नंबर दिखाएगा चलिए हम दिखाते हैं आपको कैसे दिखाएगा इस पर क्लिक करके फिलेक्ट कर ले तो देखिए यहां पर हमने फोन को फ्लेक्ट कर लिया फोन का लोगो सो कर रहा है और इसमें दो नंबर सेव है अब चलिए हम यहां से चेंज करते हैं जीमिल को फ्लेक्ट कर लेते हैं और आगे आपके बताते हैं कि कैसे आप सेव कर सकते हैं तो देखिए यहां पर हमने क्लि करना है उसे डायल कर देना है कोई भी नंबर हुआ एक नंबर हम यहाँ पर डायल कर देते हैं तो guys जैसे कि मैंने एक नंबर डाल कर दिया यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इसे जैसे आप save करते हैं वैसे he is save करना है तो मैं create new contact पे click करता हूँ click करने के बाद यहां पर कुछ option मिलेंगे यहां पर देखिए save to लिखा है save to का जो option है यहीं पर आपको device show कर रहा है आपको क्या करना है इस device वाले option पे click करना है जो यहाँ पर device लिखा है इस छोटे से तीर वाले option पर आपको click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर आपका Gmail आ जाएगा Gmail पर click कर देना है देखिए मैंने Gmail पर click कर दिया अब आपको यहां first name पे click करना है click करने के बाद आप जो भी नाम देना चाहते हैं उसे दे सकते हैं जैसे कि मैं यहांपर लिखता हूँ SP तो यहांपर देखे मैंने SP लिख दिया last name भी आप लिख सकते हैं नए तो छोड़ सकते हैं आपकी मरजी अब Gmail यहांपर देख लिखे जीए Gmail यही है फोटो यही लगा है अब इतना करने के बाद आपको उपर save पे click कर देना है नमबर save हो चुका है अब हम simply contact को open करते हैं देखे नमबर जो है save हो चुका है यही Gmail था इस Gmail पे नया नमबर save हो चुका है इस तरीके से आप किसी भी नमबर को save कर सकते हैं काफी आसान तरीके से अब जब भी हमारा phone restore होगा या फिर दूसरे phone में अगर हम Gmail ID login करेंगे तो यह नमबर हमें मिल जाएगा कभी भी तो guys इस तरीके से आप भी कर सकते हैं आज कुरूं बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू